एक करोड़ इकतीस लाख रुपए का ऑक्शन हुआ है महिंद्रा Thar Roxx के पहले मॉडल पर, यानी VIN number one model Mahindra Thar का जो है एक करोड़ इकतीस लाख रुपए का बिका है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि इंडिया में कितनी दीवानगी है महिंद्रा थार की, और उसी महिंद्रा थार के साथ आज जो मॉडल इंडिया में आ चुका है उसके साथ मैं आ चुका हूं, जो कि अब फाइव डोर में आने लगा है और mahindra thar roxx हो चुका है नाम। तो क्या कितने variants आ रहे हैं, कितने प्राइस पर आ रहे हैं, क्या गाड़ी के अंदर नया आ चुका है, थार से कितनी चेंज हो चुकी है Thar Roxx, सारी डिटेल्स कवर करूंगा आज की इस वीडियो में मेरे साथ। तो मेरा नाम है फराज और आज आप हमें असिस्ट करने वाले हैं अंकित भाई। तो अंकित भाई कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया सर।
तो अंकित भाई हैं यूनाइटेड ऑटोमोबाइल्स महिंद्रा में और ये हमें असिस्ट करेंगे Thar Roxx के बारे में। भाई फाइनली Thar Roxx आ चुकी है, बहुत इंतजार कराया, बहुत स्पाई शॉट्स आए थे कि फाइव डोर आ रहा है, फाइव डोर आ रहा है, बट फाइनली आ चुका है।
आ चुकी है।
कैसा रिस्पॉन्स है कस्टमर्स का?
बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है सर कस्टमर का, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है कस्टमर जब कार को देखने आते हैं तो मतलब उनके अंदर जो क्यूरियोसिटी थी वो फुलफिल हो रही है कस्टमर बहुत एक्साइटमेंट सर।
ठीक है, तो मतलब लोग काफी एक्साइटमेंट है और लोग इंतजार कर रहे हैं कि कैसे बुकिंग स्टार्ट हो गाड़ी की और कैसे उस गाड़ी को खरीदें। तो भाई मुझे ये बताइए कि चेंजेस भी बहुत हुए हैं जिसकी वजह से लोग पागल हो रहे हैं बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो अब क्या चेंजेस किए गए हैं, कैसे अलग हो चुकी है नॉर्मल थार से, और एक्सटीरियर वाइज अगर हम बात करते हैं डिटेल में तो क्या क्या चेंजेस कर दिए गए हैं इस mahindra Thar Roxx के अंदर?
सर बेसिकली जो फर्क किया गया है पहले फ्रंट से ही कर दिया है, इसमें सी शेप की डीआरएल दे दी है जो इससे पहले कभी नहीं आती थी।
ठीक है,
सी शेप डीआरएल्स आ गई है विद एलईडी के साथ, एलईडी बल्ब भी आएंगे, बी आई एलईडी हेलोजन चाहिए।
ठीक है, ठीक, ठीक है। तो इसके अंदर हेडलाइट्स नहीं आ रही है और फ्रंट की अगर बात करें तो यहाँ पर ग्रिल्स भी नहीं है।
ग्रिल्स भी चेंज हुई है सर।
ठीक है, तो ग्रिल चेंज हो चुकी है। फ्रंट की अगर बात करते हैं तो क्या इसका प्लेसमेंट भी चेंज हुआ है लाइट्स का?
हाँ नहीं ये बिल्कुल सेम है।
ठीक है, तो ये चीज सेम है बट हेडलाइट और फ्रंट ग्रिल्स जो है ये पूरी तरीके से चेंज हो चुकी है।
हेडलाइट्स चेंज है, वो चेंज है, पूरी चेंज हुई है।
अब ये गाड़ी फ्रंट से तो इतनी ही चेंज हुई है, अब साइड प्रोफाइल की अगर बात करते हैं भाई तो साइड प्रोफाइल में गाड़ी के अंदर क्या चेंजेस आए हैं थोड़ा उसके बारे में।
साइड प्रोफाइल में सर सबसे पहली जो चीज चेंज हुई है वो हो गए टायर साइज।
ठीक है,
टायर साइज इसमें आपको बेस मॉडल से ही 18 इंचेस का मिलेगा, जो कि टॉप मॉडल में 19 इंचेस का जाता है।
ठीक है,
इस सेगमेंट की कार में सबसे पहला वो आया है।
ठीक है, तो 19 इंचेस के टॉप आपको वेरिएंट के अंदर 19 इंचेस के व्हील्स मिल रहे हैं। और ये जो हमारा वेरिएंट खड़ा है, ये कौन सा वेरिएंट खड़ा है हमारे सामने?
ये ए एक्स फाइव लग्जरी है,
ई एक्स फाइव लग्जरी है, इसके अंदर हमें 18 इंचेस के टायर मिल रहे हैं।
18 इंचेस के टायर विद अलॉय.
ठीक है, उसके अलावा और लुक्स में क्या चेंजेस हुए हैं भाई बाहर से?
First of all sir, जैसे कि आपने पहले ही बता दिया था कि फाइव डोर आ चुकी है, तो इसके लेंथ में बहुत ज़्यादा फर्क आ गया है।
जी, हम्म,
कार को थोड़ा सा लंबा कर दिया गया है।
डायमेंशन वाइज अगर बात करते हैं कितना व्हील बेस चेंज हुआ है, लेंथ चेंज हुई है गाड़ी की, कितना हो चुका है?
डायमेंशन सर, व्हील बेस इसका सर सत्ताईस सौ एम एम का हो चुका है।
ठीक है, व्हील बेस सत्ताईस सौ एमएम का हो चुका है। और ये चीज पीछे के डोर में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक चीज नई आ चुकी है और वो ये है कि किस तरीके से ये डोर ओपन हो रहा है। अंदर भी चलेंगे, बिल्कुल 90 डिग्री तक ओपन हो रहा है, जो कुछ राइवल ब्रांड्स इस चीज को ऑफर करते थे छोटी गाड़ियों में, अब महिंद्रा थार ने भी दे दिया है अपने इस Thar Roxx के अंदर।
90 डिग्रीज तक।
अंदर भी चलेंगे, features भी बताएंगे, बट भाई मुझे ये बताइए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि इतना बूट स्पेस नहीं मिल रहा था थार के अंदर, और वो चीज लोगों को चाहिए थी क्योंकि ट्रिप कर, बिल्कुल हाँ
वो प्रॉब्लम भी सर सॉल्व भी करी है महिंद्रा ने इस बार। बूट स्पेस इसमें आपको four four hundred forty seven litres का दे दिया है।
ठीक है, 447 लीटर्स का बूट स्पेस मिल रहा है, मतलब इजीली आप लोग जो है अपने लिए सामान वगैरह रख सकते हैं। अगर किसी ट्रिप पे जाना है, एडवेंचर राइड पे जाना है, ड्राइव पे जाना है, तो अच्छा खासा सामान इसके अंदर आ जाएगा। अगर आप चाहें तो मैं आपको बैठ के भी दिखा सकता हूं कि कितना इसके अंदर स्पेस आ चुका है। मैं ऊपर चाहूं तो ऊपर भी बैठ सकता हूं, इतना स्पेस इसके अंदर आ चुका है जो पहले नहीं मिलता था। तो अब आइए भाई और बात करते हैं कि क्या चेंजेस हुए हैं इसके अंदर। अब अगर बात करते हैं भाई features वगैरह की, फीचर में क्या चेंजेस हुए हैं, उससे पहले हम लोग बात करेंगे इंजन की। अब क्या इंजन खोल के हम लोग देख सकते हैं कि इंजन किस तरीके से नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल
तो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। इसके अंदर हाइड्रोलिक्स है या फिर यहाँ पर किस तरीके से मैनुअली है?
मैनुअली है।
ठीक है, तो इसको लगाने के लिए यहाँ पर इस तरीके से पॉइंट दिया हुआ है, आप लोग इसको नीचे फिक्स कर सकते हैं और लगा सकते हैं। बाकी इस गाड़ी के बंद कर दीजिए भाई। तो अंकित भाई, हमने इंजन तो देख लिया किस तरीके से नजर आ रहा है, कितने इंजन ऑप्शंस मिल रहे हैं, और एक बार जरा उसके बारे में बताइए, पावर फिगर्स वगैरह क्या।
डीजल में सर आपको टू इंजन मिल जाते हैं इसमें, जिसमें आपको 150 एनएम हॉर्स पावर मिल जाता है और तीन सौ बहत्तर एन एम एन एम मिल जाता है, टॉर्क मिल जाता है।
ठीक है, ठीक है, टॉर्क मिल जाता है। और अगर हम बात करें पेट्रोल डीजल दोनों में आ रही है, तो पेट्रोल में कौन से लीटर का इंजन मिल रहा है और डीजल में कौन सा मिल रहा है?
पेट्रोल डीजल डीजल में 2.2 लीटर्स का इंजन मिल रहा है और 2.0 लीटर का मिल रहा है पेट्रोल में, जिसमें आपको 160 हॉर्स पावर मिलेगी और 370 का एनएम
ठीक है, ठीक है, ठीक है, एनएम मिलेगा, यानी टॉर्क मिलेगा 370 एनएम का। तो दोनों में पावर का फर्क है। अगर ज्यादा टॉर्क चाहिए यानी ज्यादा पिकअप चाहिए तो कस्टमर कौन सी गाड़ी लेना चाहिए?
वो टॉप मॉडल में मिलेगा सर।
टॉप मॉडल में मिलेगा। कौन सा, कितना उसमें फर्क आ रहा है?
उसमें आपको तीन सौ पचहत्तर एन एम मिल जाएगा और 155 की आपको डीजल में पावर मिलेगी।
ठीक है, पावर मिल जाता है। तो मतलब ज्यादा पिकअप चाहिए तो ऑल ऑलवेज आप लोग डीजल ही प्रेफर करते हैं, जहां पर ज्यादा टॉर्क और ज्यादा पंची इंजन मिलता है तो डीजल फिकर करेंगे। बट अब बात करते हैं भाई गाड़ी और क्या खासियत है इसके अंदर, rear wheel drive, four wheel drive भी आ रहा है, तो कौन से ऑप्शंस मिल रहे हैं और क्या उसमें फर्क आ रहा है, कौन से वेरिएंट से स्टार्ट है, एक बार उसके बारे में बताइए।
दोनों ऑप्शन sir. रियल व्हील ड्राइव में भी सर आपको इसमें एक चीज और एड ऑन कर दी है कि इसमें आपको तीन मोड्स मिलेंगे एक्स्ट्रा, जो जिप और जूम से अलग होंगे, मड, स्नो और ग्रेस, जो आपको सिर्फ स्कॉर्पियो के पहले एक्स फोर एक्सप्लोर में मिलते थे, वो इसमें अब रियल व्हील ड्राइव में भी एड ऑन कर दिए हैं।
जी ठीक है, ठीक है, अच्छा ठीक है, ठीक है। तो रियर व्हील ड्राइव के मोड्स ऐड हो चुके हैं और फोर बाय फोर के अंदर भी कुछ इस तरीके की चीजें
फोर बाई फोर में भी सर इसमें ऐसे क्रोल स्मार्ट और इंटेलीटर्न ये सब features में एड ऑन कर दिए।
ऐड ऑन कर दिया गया है। मतलब उसमें ड्राइविंग ड्राइव टेरेन से भी लेके आप लोगों को कुछ चीजें चेंज कर दी गई हैं।
दोनों ही टेरेन्स के अंदर फोर बाई फोर ले लीजिए, रियर व्हील ड्राइव लीजिए, स्टैंडर्ड रियर व्हील ड्राइव आ रहा है।
Standard.
और कहां से स्टार्ट हो रहा है फोर व्हील ड्राइव वाला model?
Four wheel drive sir आपको टू ऑप्शंस में मिलेगा, ए एक्स फाइव लग्जरी और ए एक्स सेवन लग्जरी।
ठीक है, तो उस वहां से स्टार्ट हो रहा है। अब भाई बात करते हैं कि गाड़ी के अंदर कैपेबिलिटीज तो बहुत है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस कितना है और इस गाड़ी में जो प्लेटफॉर्म है वो क्या स्कॉर्पियो एन का इस्तेमाल किया गया है?
प्लेटफॉर्म नहीं सर, इसमें इंडिपेंडेंट वो करा गया है, नया प्लेटफॉर्म है जिससे कि गाड़ी का वेट और ज़्यादा लाइट हो गया है।
नहीं, प्लेट तो मतलब नया प्लेटफॉर्म है ये। ठीक है, तो क्या ठीक है, तो इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस क्या है भाई?
इसमें two hundred to twenty four,
ठीक है, 224 एम एम का जो है इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। और बूट स्पेस हमने दिखाया, लीटर्स वाइज कितना होगा एक बार बताइएगा।
four hundred forty seven.
447 लीटर का हमारा बूट स्पेस मिल रहा है। तो ये तो हमने स्पेसिफिकेशंस की बात कर ली, इंजन की बात कर ली कि गाड़ी के अंदर क्या-क्या चीजें मिल रही हैं। भाई अब अंदर चलते हैं और बात करते हैं इसके फीचर की, क्योंकि लोग इसके फीचर्स को जानना चाहते हैं कि कितना चेंज आ चुका है। तो आइए अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं गाड़ी के अंदर कितने फीचर आ चुके हैं। तो अंकित भाई हम आ चुके हैं Thar Roxx के अंदर।
One of the vehicle door is open. Please close.
तो अंकित भाई हम आ चुके हैं Thar Roxx के अंदर। आप थोड़ा सा बताइए कि क्या फीचर में चेंज हुआ है इस गाड़ी के।
सर सबसे पहला फीचर जो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट करता था कस्टमर्स को, इंफोटेनमेंट का, जो उसमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता था, और इसमें ten point twenty, ten point two five inches का इंफोटेनमेंट आ गया है विद क्लस्टर के साथ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल टू फाइव इंच का, बिल्कुल इंफोटेनमेंट स्क्रीन, ठीक है। तो इसके अंदर क्लस्टर भी साइज उतना ही है सेम।
Size two point ten point twenty five inches का।
तो इसके अंदर अब जैसे कि भाई ने बताया कि इंफोटेनमेंट सिस्टम 10.25 इंचेस का हो चुका है और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी जो है वो 10.25 इंचेस का हो चुका है, जो, जो कि पहले इतना नहीं मिलता था, छोटा वो मिलता था डिस्प्ले, तो अब पहले की तरह चेंजेस आ चुके हैं इसके अंदर, पहले से काफ़ी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। भाई थोड़ा चला के दिखाइए क्या चीज़ इसके अंदर आई, थोड़ा उसके बारे में बताइए जी।
इसमें सर आपको फ़ोन कनेक्शन मिल जाता है एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड कारप्ले वायरलेस के साथ।
ठीक है, तो वायरलेस कनेक्टिविटी मिलती है इसके अंदर, एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की।
बिल्कुल, इसमें आप यहाँ से अपने डिवाइस वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं, और इसमें आपको नेविगेशन, फ़ोन, एंड्रॉयड, अब बाकी एप्लीकेशंस वगैरह आपको इसमें सब चीज़ मिल जाती है।
ठीक है ठीक है ठीक है। इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग भी नया फीचर ऐड हो चुका है।
जी, वो ए एक्स सेवन में ओनली,
ठीक है, ए एक्स सेवन वाले मॉडल के अंदर जो कि टॉप मॉडल है हमारा, उसके अंदर जो है उस लग्जरी मॉडल के अंदर हमारा जो है वायरलेस चार्जिंग आ चुकी है।
A X seven luxury,
और जो वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन आया है वो भी टॉप मॉडल में आया है।
वो भी टॉप मॉडल में ही।
तो वेंटिलेटेड सीट एक नया फीचर ऐड हुआ है, वायरलेस चार्जिंग जी।
वेंटिलेटेड हो गई, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल भी हो गया, वो भी इसमें आया,
तो इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल जो है वो कौन से वेरिएंट से स्टार्ट है?
वो भी ए एक्स सेवन लग्जरी में ही है।
ठीक है, तो वो भी इसमें और क्या नए फीचर ऐड हुए हैं?
इसमें sir sky roof add on हो गया है, जो कि पहले की थार में नहीं आता था, ना सिंगल आता था ना स्काई रूफ आता था।
ठीक है
इसमें सिंगल पेन सनरूफ आता है ए एक्स फाइव लग्जरी में, और ए एक्स सेवन लग्जरी में आपको स्काई रूफ मिल जाएगा,
ठीक है ठीक है ठीक है। तो बेसिकली पैनोरामिक सनरूफ आता है टॉप मॉडल के अंदर और यहाँ पे हमारा सिंगल पेन वाला सनरूफ आता है ए फाइव के अंदर, ए एक्स फाइव के अंदर।
सिंगल पेन वाला ए एक्स फाइव।
और इसके अलावा भाई कोई कूलिंग वगैरह तो नहीं मिल रही इसके अंदर?
नहीं, कोल्ड ग्लोव बॉक्स वगैरह इसमें नहीं है। लेदर फिनिश्ड आ जाता है इसके टॉप वेरिएंट में। यहाँ पे ये पूरा लेदर फिनिश्ड होगा, डोर ट्रिम्स वगैरह ये सब।
ठीक है,
हरमन कार्डन का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा, नाइन स्पीकर्स होंगे उसमें,
नाइन स्पीकर के साथ, ठीक है। और इसके अंदर यहाँ पर हमें सन ग्लासेस होल्डर मिल रहे हैं, यहाँ पर वैनिटी मिरर और उसके साथ लाइट भी आ रही है क्या?
सन ग्लास होल्डर, हाँ इसमें
ठीक है, तो यहाँ पर हमें वैनिटी मिरर मिल रहा है, लाइट इस वाले मॉडल में नहीं है।
लाइट नहीं है
और इसमें इस तरफ क्या आ रहा है?
इसमें। वही सर अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखने के लिए अपने।
ठीक है, तो ये वाला जो मिरर है ये ऑटो डिमिंग है।
ये सर ऑटो डाइमिंग है,
ठीक है, तो यहाँ पर ये ऑटो डिमिंग भी हो चुका है।
और यहाँ पर हमें चार्जिंग के ऑप्शन दो तरह के मिल रहे हैं, एक टाइप सी है और एक यहाँ पे यूएसबी वाला मिल रहा है। तो उसके अलावा वायरलेस चार्जिंग और यहाँ पर भाई स्पेस कितना है? यहाँ अंदर कोई चार्जिंग का ऑप्शन?
नहीं, इसमें कुछ नहीं है। और ये एडजस्टेबल है ड्राइवर साइड में,
ठीक है, तो ड्राइवर साइड का एडजस्टेबल है और पीछे क्या हमें एसी वेंट्स मिल रही हैं?
पीछे रियर में एसी वेंट्स है।
ठीक है, और उसके अलावा कोई नया फीचर इसके अंदर ऐड हुआ हो जो बहुत ज़्यादा यूएसपी हो इस गाड़ी की?
बहुत अच्छी सर।
एडास, तो इसके अंदर आ चुका है एडास, एडास लेवल टू आ चुका है।
एडास, ADAS level two,
क्या क्या फीचर है थोड़ा सा बताइएगा उसको।
ADAS level two में सर जो आपको बेसिकली जैसे आपको हमारी X U V seven double O में भी आता था, थ्री एक्स ओ में भी एड ऑन करा था, तो वो सारे features भी इसमें है, जैसे कि lane का adaptive cruise control, lane keep assist, stop and go, emergency braking और बाकी सब चीज़ जो
हम्म हम्म adaptive cruise control, lane charging, emergency ठीक है, तो सारे एडास के फीचर आ चुके हैं। तो मतलब अब जो थार है वो अब जो है एडास के साथ आने लगी है।
One of the vehicle door is open.
और कोई फीचर हमने मिस तो नहीं किया भाई? और कोई फीचर मिस तो नहीं किया?
और कोई फीचर मिस।
तो अब हम लोग बाहर आ चुके हैं भाई, थोड़ा बाहर के फीचर बताइए गाड़ी के अंदर और क्या चेंजेस आ चुके हैं इसके फीचर वाइज।
एक फीचर जो सर बहुत ज़्यादा कंप्लेंट करते थे कस्टमर की, मतलब इतनी महंगी हम गाड़ी ले रहे हैं और हाथ से हमें शीशे बंद करने पड़ते हैं, ओ आर वी एम्स, ये भी कंपनी ने ऑटो फोल्ड दे दिए हैं टॉप वेरिएंट में,
बिल्कुल ठीक है, तो इसके अंदर ऑटो फोल्ड जो है ओ आर वी एम हमको मिलने लगे हैं।
ओ आर वी एम्स आ गए हैं।
और इसके अंदर क्या फीचर आ चुके हैं, एक्सटीरियर वाइपर्स वगैरह के कोई फीचर?
वाइपर्स के सर इसमें ऑटो से ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर्स आ गए हैं।
ठीक है, रेन सेंसिंग वाइपर्स मिल रहे हैं। और यहाँ पर आप लोग डिटेल देख रहे हैं, यहाँ पर कैमल वगैरह है और थार बनी हुई है, तो काफी डिटेलिंग है गाड़ी के अंदर। भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कलर कितने आ रहे हैं गाड़ी के अंदर।
कलर इसमें सर आपको छः से सात कलर मिलेंगे, जो इसमें आपको Napoleon black, Everest white, tango red, इसमें ग्रे और और कौन सा
ठीक है, तो सात कलर हैं जो आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अब भाई बात करते हैं मुद्दे की। मुद्दा हमेशा ये होता है कि गाड़ी का क्या प्राइस है और कितने variants आते हैं। तो हम शुरुआत करेंगे वेरिएंट। तो भाई हमने लुक्स के बारे में बात कर ली, इसके इंजन के बारे में बात कर ली, फीचर भी देख लिए कि काफी सारे फीचर चेंज हो चुके हैं और काफी सारी चीजें इसके अंदर नई आ चुकी हैं जो बिल्कुल अलग बनाती है नॉर्मल थार से। अब बताइए मुद्दे की बात, और मुद्दा हमेशा ये होता है गाड़ी का क्या प्राइस है, कितने variants आते हैं, कस्टमर को ये चीज जाननी है। तो आप शुरू करिए वेरिएंट से, कितने variants आते हैं और कहां से वेरिएंट स्टार्ट होता है, क्या डिफरेंसेस है, थोड़ा उसके।
सर इसके पेट्रोल में जो है फाइव variants आते हैं, डीजल में इसके नाइन variants आते हैं, जो कि इसका जो फोर बाई फोर है वो सिर्फ डीजल में अभी अवेलेबल हो रहा है, ए एक्स फाइव लग्जरी और ए एक्स सेवन लग्जरी, वो सिर्फ डीजल में आएगा, पेट्रोल में आपका नहीं आएगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, नहीं आएगा। ठीक है, अगर हमें फोर बाय फोर चाहिए हो तो हमें डीजल लेना पड़ेगा और हमें जो है ए एक्स फाइव और ए एक्स सेवन के अंदर ही वो चीज मिल रही है।
डीजल लेना
बाकी नॉर्मल स्टैंडर्ड वेरिएंट के अंदर हमें रियर व्हील ड्राइव का ऑप्शन मिल रहा है।
रियर
ठीक है, तो अब भाई बेस मॉडल कौन सा है, कहां से स्टार्ट करते हैं?
एम एक्स वन है सर, वो उसका एक्स शोरूम है twelve point nine nine
Twelve point nine nine ex showroom price है, ऑल ओवर द India या फिर दिल्ली के अंदर?
all over India.
All over India, pan India हमारा twelve point nine nine lakh rupees का बेस मॉडल का प्राइस है। क्या नाम है इसका? Base model M X one.
M X one
उसके अंदर क्या फीचर मिलेंगे भाई अगर कोई बेस मॉडल लेता है?
इसमें आपको सर अलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे, उसमें आपको ऑटो डिमिंग वगैरह ये सब, इसमें वो बिल्कुल बेस वेरिएंट होगा जिसमें आपकी फैब्रिक सीट्स होंगी, इंफोटेनमेंट उसमें आपको अवेलेबल होगा, इंफोटेनमेंट होगा उसमें आपका टेन पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच का,
एलॉय भी नहीं मिलेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा इंफोटेनमेंट, ठीक है। तो उसके अंदर हमें एलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे, फैब्रिक वाली सीट्स मिलेंगी और हमें अंदर सिर्फ इंफोटेनमेंट मिलेगा, स्पीकर वगैरह, साउंड सिस्टम फोर मिलेंगे।
स्पीकर फोर मिलेंगे
तो स्पीकर में और कोई ऐसा भी है कि भाई उसके कलर में खाली कुछ नॉर्मल कुछ स्पेसिफिक कलर कलर आते हो बेस मॉडल?
उसमें सर, सिर्फ आपको दो ही कलर मिलेंगे, black and white.
अच्छा, दो colour, Black and white.
base model के अंदर। उसके बाद कौन सा वेरिएंट आता है भाई?
उसके बाद आएगा सर आपका M X three
M X three M X three के अंदर क्या चीज़ें मिलेंगी?
M X three में सर आपका क्रूज कंट्रोल ऐड हो जाएगा।
ठीक है तो क्रूज कंट्रोल आ जाएगा, लेकिन एडास नहीं मिलेगा।
एडास नहीं मिलेगा।
क्रूज कंट्रोल मिलेगा और स्पीकर भी वही फोर स्पीकर रहेंगे।
प्योर स्पीकर अलॉय व्हील्स नहीं होंगे।
एलॉय व्हील्स नहीं आएँगे। ठीक है, और सनरूफ अभी नहीं मिल रही है।
सनरूफ नहीं मिल रही।
ठीक है
सनरूफ मिलेगी एम एक्स फाइव से।
ठीक है तो अब हमारा अगला मॉडल कौन सा है इसके बाद?
M X five
M x five ही आ गया। और एम एक्स फाइव के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मिल रही है भाई?
M X five में सर आपको सिंगल पेन सनरूफ लेदर लेदराइट सीट्स वायरलेस चार्जर ये सब आपको उसमें एटीन इंचेस के टायर विद अलॉय
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो एलॉय व्हील्स हमारे एम एक्स फाइव से स्टार्ट हो रहा है, जो कि थर्ड वेरिएंट है पेट्रोल का। ठीक है तो उसके अंदर सिंगल पेन सनरूफ आ गई है और स्पीकर उतनी है भाई। कलर ऑप्शन चेंज हुए हैं कोई?
कलर ऑप्शंस उसमें आपको ग्रे मिल जाएगा डी फॉरेस्ट मिल जाएगा।
टोटल ज़्यादा कलर हो गया मतलब बेसिकली ठीक है, उसके बाद कौन सा वेरिएंट आ रहा है?
हाँ।
ये भाई।
ए एक्स थ्री लग्जरी आ जाता है, जिसमें आपका level two ADAS electric parking brake with auto hold और twin H D twenty six point zero three centimetres का infotainment
ठीक है। तो जो हमारा इससे ऊपर वाला वेरिएंट है, उसका नाम क्या है भाई? इससे ऊपर M X five से।
A X three luxury
A X three luxury A X three के अंदर क्या क्या चीज़ें एड ऑन हो रही है?
उसमें एड ऑन हो जाएँगे सर आपका एडास आ जाएगा लेवल टू उसमें आपका ट्विन एच डी का इंफोटेनमेंट आ जाएगा twenty six point three centimetres का।
ठीक है। ठीक है।
और एड्रोनॉक्स आ जाएगा उसमें एड्रोनॉक्स कनेक्शन आ जाएगा।
कनेक्टिविटी आ गई। ठीक है।
हाँ wireless Android and Apple CarPlay आ जाएँगे।
ठीक है। और सनरूफ जो है हमारी वो बड़ी हो जाएगी पैनोरामिक हो जाएगी।
नहीं, उसमें सिंगल पेन हाँ।
पैनोरामिक top model के अंदर। और इसमें वेंटिलेटेड सीट्स आ रही हैं,
वेंटिलेटेड सीट्स are top variant में।
सिर्फ़ टॉप वेरिएंट में। तो इसके बाद कौन सा वेरिएंट है भाई?
इसमें सर आपको फुल्ली ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल भी मिल जाता है A X three luxury
अच्छा एक्स थ्री लग्जरी के अंदर हमें जो है वो टेम्परेचर कंट्रोल भी अंदर मिल जाता है। अब मुझे बताइए भाई एक्स थ्री लग्जरी के बाद कौन सा वेरिएंट आता है?
A X five luxury
एक्स फाइव लग्जरी क्या चीज़ें एड ऑन हो जाएँगी उसके बाद?
उसमें भी सर सेम है, जैसे कि लेवल टू एडास आ गया, उसमें एड्रोनॉक्स कनेक्शन आ गया क्रोल स्मार्ट आ जाएगा, वो फोर बाई फोर में आएगा आपका।
ठीक है। अच्छा तो उसमें आएगा। उसके बाद कोई कलर ऑप्शन चेंज हो रहे हैं एक्स थ्री के बाद हमारे मॉडल?
क्रोल स्मार्ट उसमें आपको सिर्फ़ सारे कलर मिल जाते हैं फिर बेसिकली हाँ।
सारे कलर। तो ए एक्स थ्री जब हम आते हैं तो अगर ए एक्स थ्री भी हम लेते हैं तो हमें सारे कलर ऑप्शन मिलेंगे, यानी सात कलर ऑप्शन हमें मिल रहे हैं।
हाँ।
ठीक है तो उसके बाद हमारा कौन सा वेरिएंट है भाई?
उसमें फिर आपका सर टॉप आ जाता है, जिसमें आपके वेंटिलेटेड सीट्स हो गई वायरलेस चार्जर हो गए 19 इंचेस के टायर हो गए, उसमें डिज़ाइन भी चेंज हो जाता है आपके अलॉय व्हील्स का।
अच्छा डिज़ाइन चेंज हो जाता है। टॉप मॉडल में एलॉयज का डिज़ाइन चेंज है।
स्काई सनरूफ आ जाता है, और उसमें आपको फिर auto auto fold O R V Ms auto rain sensing wipers auto headlamps ये सब चीज़ें आपको उसमें ऐड हो जाती हैं।
ठीक है ठीक है ठीक है। तो टॉप मॉडल में जो सारी चीज़ें हमने बात करी कि भाई जो टॉप मॉडल गाड़ी के अंदर फीचर मिल रहे हैं, जैसे वेंटिलेटेड सीट्स हो गई, रेन सेंसिंग वाइपर्स हो गए, वायरलेस चार्जिंग हो गई, पैनोरामिक सनरूफ हो गई, लेवल टू एडास के साथ और भी कई सारे फीचर, वो सारे फीचर चाहिए तो भाई कौन सा वेरिएंट खरीदना पड़ेगा?
ए एक्स सेवन लग्जरी एक चीज़ और उसमें मिस हो गई है सर कि उसमें आपको 360 कैमरा मिल रहा है, जो आज तक थार में नहीं आया किसी में भी।
ए एक्स सेवन जी। थ्री सिक्सटी डिग्री का कैमरा, बिल्कुल। तो थ्री सिक्सटी डिग्री का कैमरा भी दिया जा रहा है उसके साथ। तो इतने सारे फीचर थार ऑफ़र कर रही है, Thar Roxx ऑफ़र कर रही है। अब भाई बात करें अगर प्राइजेस की, क्या क्या प्राइजेस रहेंगे इसके?
सही आपको अगर डीजल में लेना चाहते हैं तो ऑन रोड आपको ये ट्वेंटी फोर फिफ्टी की पड़ेगी।
24.50 की ऑन रोड पड़ेगी। ये एक्स फाइव मॉडल है, A X seven luxury,
ए एक्स सेवन लग्जरी। अगर ए एक्स फाइव लग्जरी लेते हैं तो वो आपको साढ़े बाईस लाख रुपए का पड़ेगा।
A X five साढ़े बाईस, साढ़े बाईस लाख रुपए का। उसके बाद प्राइस।
उसके बाद फिर ए एक्स सेवन लग्जरी आ जाता है, उससे नीचे आएंगे आप तो वो आपको नाइनटीन, फिर सेवनटीन, फिर फिफ्टीन।
तो भाई सारे डिटेल्स के बारे में तो हमने बात कर लिया, हम लोग बात करते हैं डिटेल में थोड़ा सा प्राइस के बारे में। variants हमने जान लिए क्या डिफरेंसेस आ रहे हैं, बट अब मुझे बताइए कि पेट्रोल के प्राइसेस कहां से स्टार्ट हो रहे हैं और टॉप मॉडल कहां तक जा रहा है, कितने variants पेट्रोल में मिल रहे हैं?
पेट्रोल में आपको फाइव variants मिलेंगे, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस होगी ट्वेल्व पॉइंट नाइन नाइन और टॉप वेरिएंट की प्राइस होगी nineteen point nine nine.
ठीक है, ठीक है, 12.99 या 13.99 कहां से स्टार्ट हो रहा है?
Twelve point nine nine petrol,
12 पॉइंट पेट्रोल का बेस मॉडल 12.99 से स्टार्ट हो रहा है और बेस मॉडल के अंदर कितने कलर ऑप्शंस मिल रहे हैं भाई?
उसमें आपको टू कलर्स ऑप्शन
दो कलर ऑप्शंस मिल रहे हैं। और टॉप मॉडल की अगर बात करते हैं तो पेट्रोल का टॉप मॉडल कौन सा रहेगा?
nineteen point nine nine A X seven luxury.
ठीक है, ए एक्स सेवन लग्जरी खरीदना होगा अगर आप लोग टॉप मॉडल चाहते हैं पेट्रोल के अंदर, जिसके अंदर कौन कौन से फीचर मिल रहे होंगे भाई टॉप मॉडल में, हाईलाइट्स?
टॉप वेरिएंट में सर आपको एड्रोनॉक्स मिल जाएगा, एडास मिल जाएगा, वेंटिलेटेड सीट्स मिल जाएंगी, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स मिल जाएंगे हाइट ड्राइवर साइड वाली।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
उसमें आपको फोर पावर विंडोज जो basically normal rain sensing wipers, auto, panoramic sunroof.
और सनरूफ अभी पैनोरामिक मिलेगी। ठीक है, तो पेट्रोल का टॉप मॉडल खरीदते हैं तो उसके अंदर वो सारे फीचर मिलेंगे जो हमने बताए हैं। बट अगर हम डीजल की बात, और पेट्रोल में हमें जो टेरेन होगी पावर टेरेन्स, वो फोर बाय फोर मिलेगी टॉप मॉडल में कि नहीं?
टॉप मॉडल में नहीं मिलेगी पेट्रोल में।
तो अगर आप लोग पेट्रोल का टॉप मॉडल खरीदना चाहते हैं तो वहां पर आप लोग को फोर बाय फोर नहीं मिलेगा। बट अगर आप लोग डीजल खरीदना चाहते हैं तो डीजल की प्राइस की बात कर लेते हैं भाई, कहां से स्टार्ट हो रहा है और कहां तक जा रहा है?
डीजल का सर एम एक्स वन का प्राइस स्टार्ट हो रहा है थर्टीन पॉइंट नाइन नाइन से, उसका टॉप वेरिएंट जा रहा है twenty point four nine.
ठीक है, और 20.4 वाला जो मॉडल है उसका नाम क्या है?
A X seven luxury
A X seven luxury. A X seven luxury में हम लोग क्या चीजें मिलेंगी? सारे फीचर मिलेंगे जितने थार के अंदर मिलते हैं।
जो भी features हैं।
तो टॉप मॉडल लेना है, ज्यादा फीचर चाहिए, वो सारे फीचर चाहिए थार के अंदर मिलते हैं, तो डीजल के लिए ए एक्स सेवन लग्जरी में जाना पड़ेगा।
एग्जैक्टली
भाई मुझे ये बताइए, मुझे very value for money variant चाहिए कि पेट्रोल में खरीद रहा हूं तो मुझे कौन सा वेरिएंट ऐसा रहेगा जो वैल्यू फॉर मनी रहेगा उसके अंदर?
value for money M X five खरीद सकते हैं सर आप इसमें।
ठीक है,
एम एक्स फाइव में आपको single pane sunroof, ADAS level two, leatherette seats, ये सब चीजें आपको उसमें प्रोवाइड हो जाएंगी।
ठीक है,
एटीन इंचेस के टायर विद अलॉय,
अच्छा ठीक है। और अगर हमें जो डीजल का वेरिएंट जानना है वैल्यू फॉर मनी, तो कौन सा रहेगा?
वो ए एक्स फाइव लग्जरी होगा sir
A X five luxury diesel में, ठीक है, A X five luxury diesel में और पेट्रोल के अंदर एम एक्स फाइव।
डीजल में। एम एक्स फाइव
तो M x five variant petrol में और ए एक्स फाइव जो है वो आपको डीजल में खरीदना पड़ेगा अगर आपको वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट चाहिए mahindra thar roxx का। अब मुझे बताइए भाई, प्राइस की बात हो गई, सारी डिटेलिंग की बात हो गई, अगर किसी को ये गाड़ी लेनी है तो क्या गाड़ी अभी से बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है या फिर होने वाली है?
अभी बुकिंग स्टार्ट नहीं हुई है सर, तीन अक्टूबर से बुकिंग स्टार्ट होगी इसकी।
ठीक है, तो इधर आ जाते हैं एक बार, थोड़ा सा बताते हैं भाई कि 3 अक्टूबर से बुकिंग स्टार्ट हो रही है, किसी को बुकिंग करानी है तो कितना अमाउंट देना पड़ेगा?
जिस सर अभी हमारे पास जो ब्रीफिंग आई है वो ट्वेंटी वन थाउजेंड की आई है, जिसमें से हम अभी प्री बुकिंग भी स्टार्ट कर दी है हमने, चेक लेकर कस्टमर के अपने पास जमा करवा रहे हैं ताकि हम उनकी फ़र्स्ट डे डिलीवरी बुकिंग लगा सके ताकि उन्हें डिलीवरी जल्द से जल्द मिल जाए।
ठीक है, ठीक है, मतलब आप लोग हाँ बिल्कुल। तो अभी हमें आपको अगर ये गाड़ी बुक करानी है तो अभी आप लोग प्री बुकिंग करा सकते हैं, बट ऑफिशियल बुकिंग तीन अक्टूबर से स्टार्ट है और बुकिंग अमाउंट जो रहेगा वो ट्वेंटी वन थाउज़ेंड रुपीज का रहेगा भाई।
एग्जैक्टली
ठीक है, अब मुझे ये बताइए भाई कि महिंद्रा थार है और रॉक्स है, वेटिंग पीरियड तो जरूर होगा, कितना वेटिंग पीरियड एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप लोग मॉडल के साथ?
एग्जैक्टली सर हमारे पास जो भी मतलब ऐसा कुछ आया नहीं है कि कितना होगा बट हम अपनी तरफ़ से अंदाज़ा लगा रहे हैं क्योंकि सर अब जब थ्री डोर लॉन्च हुई थी तो उस पर कम से कम साल से डेढ़ साल की वेटिंग आई थी। तो और इस पे भी सर कम से कम सात से आठ महीने की वेटिंग तो होगी।
तो साल से डेढ़ साल की वेटिंग आई थी, तो सात से आठ महीने मान के चलिए अगर आपको Thar Roxx अपनी बनानी है तो इसीलिए आप आइए और इस गाड़ी की बुकिंग कराना शुरू कर दीजिए, चाहे प्री बुकिंग कराइए। भाई यहाँ पर आने के लिए, आपसे मिलने के लिए, जो कि आपने हमें सारी चीजें बताई हैं, कहाँ पर आना पड़ेगा भाई?
सर आपको आना पड़ेगा Arjangarh metro station MG road पे।
ठीक है, एमजी रोड पे आना पड़ेगा, यूनाइटेड ऑटोमोबाइल्स महिंद्रा है, जहाँ पर आके आप लोग इस गाड़ी को टेस्ट राइड कर सकते हैं भाई इसको।
टेस्ट ड्राइव के लिए सर अभी अवेलेबल नहीं है, एक दो दिन में बट अवेलेबल हो जाएगी।
ठीक है, तो कस्टमर्स के लिए एक दो दिन में गाड़ी अवेलेबल हो जाएगी। जैसे आप लोग वीडियो देख रहे होंगे तब तक ये गाड़ी अवेलेबल हो चुकी होगी ड्राइव के लिए। कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग कॉल करके सारी डिटेल्स ले भी सकते हैं। कुछ डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ भी सकते हैं। बट उससे पहले बताइए भाई कि अगर किसी को ये गाड़ी लेनी हो फाइनेंस करा के तो क्या डाउन पेमेंट लगेगी अप्रोक्सीमेटली आप?
सर अगर देखिए सिविल स्कोर पे डिपेंड होता है फाइनेंस आपका, अगर आपकी सिविल स्कोर बहुत बढ़िया है तो आपको 90 परसेंट तक लोन हो जाएगा एक्स शोरूम पे।
ठीक है, हम्म, ठीक है, तो कितना अप्रोक्सीमेटली क्या अमाउंट बनेगा हमारा?
आपको अगर डाउन पेमेंट देनी होगी तो सर आपको तीन से चार लाख रुपए की डाउन पेमेंट देनी होगी।
सो तीन से चार लाख रुपए में आप महिंद्रा Thar Roxx को अपना बना सकते हैं डाउन पेमेंट देके, उसके बाद आप धीरे धीरे जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो ये थी mahindra Thar Roxx, जहाँ पर हमने सारी डिटेल्स कवर कर ली है। गाड़ी की बुकिंग तीन अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है, इक्कीस हजार रुपए देके गाड़ी को बुक करा सकते हैं। टोटल सात कलर के साथ आ रही है, दो इंजन ऑप्शन पेट्रोल डीजल के मिल जाते हैं, टू लीटर और टू पॉइंट टू लीटर। तो यही थी Mahindra Thar Roxx। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करिए। थैंक यू सो मच भाई हमें हेल्प करने के लिए, बताने के लिए, सारी चीजें समझाने के लिए।
Thank you sir.
तो ये थे अंकित भाई जिन्होंने हमको सारी चीजें समझाई हैं। तो आज की इस वीडियो में यही था, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ड्राइव सेफ, राइड हार्ड।